राजधानी दिल्ली में MCD के चुनाव कब होंगे, ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन आम आदमी पार्टी लगातार हर मंच से कह रही है कि दिल्ली BJP डर गई है, भाग गई है, और दावा यह भी किया जा रहा है कि अगर अभी चुनाव हो जाते हैं तो दिल्ली BJP को बहुत कम से कम दो सौ बहत्तर वार्ड की मैं बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ 50 सीटें ही मिलेंगी। लेकिन इन सब के बीच दिल्ली की सोशल मीडिया और मीडिया की क्या तैयारियां हैं, ये सब बातचीत करने के लिए मैं जोड़ रहा हूं दो प्रवक्ता और साथ ही साथ सोशल मीडिया के हेड डॉक्टर रोहित उपाध्याय, मीडिया के कोहेड हरिहर रघुवंशी। इनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या वाकई में, क्या वाकई में चुनाव से भाग रहे हैं आप लोग।
पहले तो आपको नमस्कार। देखिए, चुनाव भारतीय जनता पार्टी है, ये हिंदुस्तान विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और हम चुनाव से भागें ये मुझे लगता है अजीब सा सवाल है। ये भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कार्यकर्ताओं की पार्टी है। वहाँ जो हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, एक वो कार्यकर्ता है जो टॉप पे हैं और एक ग्राउंड का कार्यकर्ता है। हम हर वक्त चुनावी मोड में रहते हैं। अगर आप कहते हैं कि दस दिन बाद चुनाव है तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। हमारी पार्टी हर वक्त चुनाव के लिए तैयार रहती है।
तो कहीं दिख तो नहीं रहा कि आप चुनावी मोड में हैं?
देखिए, चुनावी मोड बता के नहीं किया जाता है। मैंने आपको बोला कि कैडर की पार्टी है। यहाँ केजरीवाल साहब जो है उसकी तरह झूठ नहीं बोला जाता है। यहाँ ग्राउंड पे मेहनत किया जाता है हमारे पार्टी में। हमारा पार्टी को कल्चर भी है।
तो क्या मेहनत कर रहे हैं आप? सोशल मीडिया पे क्या खास किया जा रहा है चुनाव को लेकर?
आज आज भारतीय जनता पार्टी और खासकर मैं सोशल मीडिया की बात करूं तो हम पिछले काफी कुछ महीनों से ग्राउंड पे जा रहे हैं। जो ग्राउंड पे लोग हैं उनकी रियलिटी चेक कर रहे हैं। जो केजरीवाल साहब कहते हैं कि मेरा दुनिया का सबसे बेहतरीन मोहल्ला क्लिनिक बना रखा है, हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही बेहतरीन है, तो उसकी रियलिटी चेक कर रहे हैं। जनता के बीच में जा रहे हैं, जनता से सवाल कर रहे हैं, उसकी मोहल्ला क्लिनिक को दिखा रहे हैं, उनकी पोल को खोल रहे हैं और जो जनता भर भर के पसंद कर रही है। कुछ मैं आपको सैंपल वीडियो भी दिखाना चाहता हूँ कि जो हम ग्राउंड पे हमारी टीम गई और ग्राउंड पे जाकर हमने रियलिटी चेक की, हमने कहीं कहीं सुनाई बातों में यकीन नहीं किया कि केजरीवाल से टीवी बातें हैं, कुछ भी बोलते हैं चले जाते हैं वो, मगर ग्राउंड पे हकीकत क्या है वो जनता को हम दिखा रहे हैं। वो मैं आपको कुछ सैंपल वीडियो दिखाना चाह रहा हूँ। देखिए, ये है केजरीवाल साहब का मोहल्ला क्लिनिक हकीकत। जो केजरीवाल साहब कहते हैं कि मेरा बड़ा बेहतरीन मोहल्ला क्लिनिक है, इसकी हकीकत देखिए, मोहल्ला क्लिनिक बेहतरीन है क्या है, वर्ल्ड क्लास है क्या है, ये ये हकीकत है। ये reality check Bharatiya Janata party की सोशल मीडिया टीम है वो कर रही है। कुछ मैं आपको सैंपल वीडियोज और दिखा रहा हूँ जिसकी हकीकत ये देखिए, ये कंडीशन है। ये शराब है की दुकान, यहाँ पे शॉप है और साथ में यहाँ पे ये देखिए मंदिर है। तो कैसे धार्मिक स्थानों के पास भी केजरीवाल साहब ने शराब की दुकानें खोल रखी हैं जहां सिर्फ मकसद है पैसे के लिए। तो ये हमारी टीम जाके ग्राउंड रियलिटी चेक कर रही है। ऐसा नहीं हम दिखाते नहीं हैं, हम आम पब्लिक से बात करते हैं कि उनके दर्द को भी लेते हैं कि एक्चुअल दर्द क्या है। पब्लिक हमारे साथ देखिए, ये व्यक्ति ऐसे हैं जो आम आदमी पार्टी को वोट दिए हैं, मगर आज उनका दर्द बयां करता है कि मुझसे जीवन सबसे बड़ी गलती हो गई, मैंने उनको वोट किया है। तो कहीं ना कहीं ये ये दर्शाता है कि आज जो आपने बात की कि हम चुनावी मोड में हैं, तो ग्राउंड पे हम जा रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं, जनता के बीच में जा रहे हैं और उनके जो वर्ल्ड क्लास एक कहते हैं तथाकथित मॉडल, उसकी हम पोल खोल रहे हैं।
देखिए, पोल खोलना तो ठीक होता रहेगा, लेकिन अभी एक वीडियो में देख रहा था, उस वीडियो में लिखा है कि जनता के प्रति आक्रोश, आप जनता का आक्रोश जो है आपने ही उसमें स्लग दिया है। लेकिन हरिहर रघुवंशी जी, मीडिया कोहेड होने के नाते arvind kejriwal ने एक बयान दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अब कश्मीर फाइल्स का इसलिए शोर हो रहा है क्योंकि शराब का मामला जो है ये लोग उठा रहे थे लेकिन उठ नहीं पाया।
देखिए भाई, arvind kejriwal कुछ भी कह सकते हैं। उनकी सात साल की उम्र की उनकी पार्टी है, वो अभी हैं बच्चे। भारतीय जनता पार्टी इतनी पुरानी पार्टी है, कैडर बेस्ड पार्टी है। जैसा जैसा कि उन्होंने पहले भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव से डर रही, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता 24/7 काम करते हैं और देश में कहीं भी चुनाव हो हमेशा तैयार रहते हैं। जहां तक दिल्ली की बात है, वो जितनी भी बातें उन्होंने कहा वर्ल्ड क्लास, चाहे शिक्षा का हो, शिक्षा का आपने देखा यूनिवर्सिटी का उन्होंने बोर्ड लगा दिया, वाइस चांसलर नियुक्त कर दिया, न यूनिवर्सिटी का पता है, न यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग है, न कहीं वाइस चांसलर है। इस तरह का काम केजरीवाल करते हैं। इससे पहले जैसे बिल्डर होता है, जब अपना फ्लैट बेचना होता है तो कुछ सिंपल फ्लैट बनाता है, उसी तरह से केजरीवाल कुछ स्कूलों को रंग के पोत के प्राइवेट लोगों से करवा के उसको दिखाते रहते हैं कि ये देखो वर्ल्ड क्लास। अगर उनके स्कूल को देखना है तो आप जाइए मंगोलपुरी में देखिए, सुल्तानपुरी में देखिए, आउटर दिल्ली में देखिए और तमाम जगहों पे देखिए क्या हालत है। तमाम स्कूलों में टीचर नहीं है, प्रिंसिपल नहीं है, शिक्षा का स्तर घट रहा है। उनकी हकीकत को देखिए, आप खुद जाइए। पिछले टर्म में केजरीवाल के उन्होंने कोई स्कूल बनाया नहीं, कुछ उन्होंने कमरे बनाए थे पिछली बार। एक एक कमरे आरटीआई में आया है, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, बारह बारह लाख एक एक कमरे के लिए गए थे, वसूले गए थे, और जिसमें छत नहीं है, कड़ी टुकड़ी के कमरे बनाए, बारह लाख की पेमेंट हुई, जो तीन लाख की पेमेंट मुश्किल से बनती है कमरे की। तो इस तरह का भ्रष्टाचार है, इस तरह का उनका वर्ल्ड क्लास का एजुकेशन है, वर्ल्ड क्लास की वो जो स्वास्थ्य की बात करते हैं उसको हमारे रोहित जी ने अभी बताया ही बताया है। शराब नीति में आप देखिए, जब इन्होंने शुरुआत की थी अपनी पार्टी की, एक किताब लिखा था कि जब शराब का ठेका खुलता है तो उसमें अफसर और नेता दोनों की मोटी कमाई होती है। हम लोग ये पूछना चाहते हैं केजरीवाल से, जो इतने सारे ठेके उन्होंने खोल दिए, साढ़े आठ सौ ठेके, इसमें कितनी मोटी कमाई उन्होंने किया है?
नहीं तो MCD डर गई, MCD हा, MCD डर गई, भाजपा चुनाव से चुनाव हार रही है या डर गई, तो इस मतलब, और आप कह रहे हैं कि चुनावी अलर्ट में, अलर्ट मोड में तो आप हमेशा रहते हैं।
देखिए, भाजपा को डरने वाली बात कहना बड़ी हास्यास्पद है। मैंने पहले कहा, सात साल का बच्चा किसी ऐसे व्यक्ति को डरने की बात कहे जो बिल्कुल प्रौढ़ है और पूरे देश के सिस्टम को चलाता है, तो उसको डरना कहना तो बड़ी हास्यास्पद सी बात है।
ठीक है, नहीं डर रहे, मा, मा, मान लिया कि नहीं डर रहे, मान लिया नहीं डर रहे, मुद्दा क्या रहेगा जिस मुद्दे पर आप लोग चुनाव में जा रहे हैं?
और
इसमें एंटी इनकम्बेंसी काम करेगा, पंद्रह साल से ज्यादा का वक्त हो गया, यूनिफिकेशन से कुछ फायदा मिलेगा?
नहीं, यूनिफिकेशन से ये MCD दिल्ली की लाइफ लाइन है, जिसको केजरीवाल ने बिल्कुल तहस नहस करने की सात सालों से कोशिश की। हमारे पैसे रोक लिए, तेरह हजार करोड़ रुपए बहुत बड़ी रकम होती है, रोक लिया। फिर भी आप देखिए कोविड के समय में चाहे हेल्थ में हो, चाहे एजुकेशन में हो, चाहे और दूसरे सेक्टर में हो, MCD ने पूरी सफाई में हो, MCD ने पूरी तन मन धन से काम किया, अपने दूसरे सोर्सेज से लोगों की सैलरी दी, लेकिन केजरीवाल ने दिल्ली को पूरी तरह से स्लम बनाने की साजिश रचे हुए थे, आज भी रचे हुए हैं, लेकिन दिल्ली के लोग उनको कामयाब नहीं होने देंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये ये दावे तो खैर देखे जाएंगे तब जब चुनाव होगा और चुनाव में किस मुद्दे को दिल्ली की जनता तरजीह देती है और किस मुद्दे पर वो खरा उतरती है और किसे पूरे नंबरों से पास करती है। फिलहाल सबके अपने अलग-अलग दावे, लेकिन इतना जरूर है कि दिल्ली बीजेपी का दावा है कि वह चौबीसों घंटे और तीन सौ पैंसठ दिन चुनावी अलर्ट मोड में रहती है, लिहाजा निगम के चुनाव से डरकर भागने की कोई बात ही नहीं है। कैमरामैन दीपक बिष्ट के साथ राम किंकर सिंह, दिल्ली, आज तक।